अक्सर लोग यह मानते हैं कि व्यक्ति का नाम राशि के अनुसार रखा जाता है और तो और आप साप्ताहिक rashifal में भी अपनी राशि ही यानी कि mesh, kanya, kumbh आदि ही चेक करते हैं, जबकि ये आधा सच है। वास्तव में हर व्यक्ति की राशि, यहाँ तक कि व्यक्ति का नाम भी जन्म कुंडली में चंद्रमा किस राशि में है इसी से डिसाइड किया जाता है। आसान शब्दों में कहें तो व्यक्ति के जन्म के समय जिस नक्षत्र में चंद्रमा हो उसके अनुसार ही व्यक्ति का नाम रखा जाता है और वह नक्षत्र जिस राशि का हिस्सा हो वह उस व्यक्ति की राशि कही जाती है। जैसे कि अश्विनी नक्षत्र में जन्मे व्यक्ति का नाम चू, चा, चे, ला इन चार अक्षरों में से किसी एक पर रखा जाता है और क्योंकि अश्विनी नक्षत्र mesh राशि का हिस्सा है तो व्यक्ति की राशि mesh कही जाएगी और जन्म नक्षत्र जो है व्यक्ति का अश्विनी कहा जाएगा और उस व्यक्ति का नाम चू, चा, चे, ला इन चार अक्षरों में से किसी एक पर रखा जाएगा। और यही कारण है कि एक ही राशि का होकर के भी दो लोगों का स्वभाव और भविष्य एक सा नहीं रहता। आने वाली पोस्टों में एक एक करके हर नक्षत्र के बारे में विशेष बातें बताई जाएंगी, जैसे कि किस नक्षत्र में जन्मे व्यक्ति का स्वभाव और कार्य कैसा होगा, किस नक्षत्र में कौन सा कार्य करना शुभ होता है और कौन सा कार्य नहीं करना चाहिए। तो इसीलिए दोस्तों हमारे साथ जुड़े रहें।